अच्छा भाई, टॉपिक का नाम है टिश्यूज। बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है, यकीन करो बहुत सिंपल टॉपिक है। टिश्यूज में क्या होता है, group of similar cells to perform similar function, एक जैसा फंक्शन अदा करते हैं, सिमिलर फंक्शन एंड स्ट्रक्चर। एक जैसे सेल मिलकर जो एक जैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं और एक जैसा फंक्शन अदा करते हैं, उस चीज को हम कहते हैं they are called tissues है। हमारे पास डिफरेंट टाइप्स है, Epithelial tissue है, मसल टिश्यूज है, conective tissue है और एक है nervous tissue. ये सारे टिश्यूज की टाइप्स है। जैसे मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल देखा जाए, पहला Tissue epithelial tissues. बड़ा ये अगर देखा जाए टाइटली पैक्ड सेल्स हैं, इसमें काफी ज्यादा टाइटली पैक्ड सेल्स होते हैं। और बेटा जितने भी Epithelial tissues हैं ये कवरिंग ऑफ बॉडी बनाते हैं, जितनी बॉडी की कवरिंग है वो Epithelial tissue से बनती है। इवन के इवन जो ऑर्गन्स की लाइनिंग है, लाइनिंग ऑफ ऑर्गन्स, जो ऑर्गन्स की लाइनिंग है बेटा वो भी Epithelial tissue बनाता है। इवन के जो लंग्स है जहां पे डिफ्यूजन ऑफ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड आ रही है, जो कि लंग्स है, ये भी बेटा Epithelial tissue के अंदर ही बना होता है। जैसे कि आपको पता है लंग्स के अंदर जो कि एल्वोलाई है, तो एल्वोलाई भी क्या है बेटा एपिथेलियल, एपिथेलियल सेल से मिलकर बना, और वो भी Epithelial tissue का ही पूरा का पूरा स्ट्रक्चर होता है। इसी तरह ब्लड वेसल्स के अंदर जो ट्रांसपोर्टेशन है वो भी Epithelial tissues की मदद से हो रही है। और इवन की इवन जो सिक्रेशन ऑफ हार्मोन्स है जो कि ग्लैंड्स के अंदर होती है, तो ग्लैंड्स के अंदर जो सिक्रेशन ऑफ हार्मोन्स है इसके अंदर भी जो इन्वॉल्व होते हैं, जो स्ट्रक्चर बनाते हैं, वो भी बेटा कौन से Epithelial tissues होते हैं। Epithelial tissues की टाइप्स है simple squamous tissues, cuboidal epithelial tissues, columnar epithelial tissues, stratified epithelial tissues और सिलिएटेड Epithelial tissues है। मतलब इसकी हमारे पास काफी टाइप्स हैं। सिंपल स्क्वामस वो होते हैं जो सिंगल लेयर ऑफ सेल्स होते हैं, क्यूबॉइडल भी सिंगल लेयर ऑफ सेल्स होते हैं, कोलमनर भी simple layer, single layer of cells होते हैं। याद रखिएगा जो स्ट्रेटिफाइड है ये मैनी लेयर्स ऑफ सेल्स हैं, मैनी लेयर्स ऑफ सेल्स होते हैं। और मेरे बच्चे जो आखिरी वाला वो भी सिंगल लेयर ऑफ सेल्स होते हैं। Single layer, single layer, single layer, सिर्फ एक में आए many layer of stratified epithelial tissues है। इसी तरह देखा जाए ये आपको नजर आ रहा है single layer, single layer, single layer, ये आपको नजर आ रहा है जो कि लंबाई के रुख में है, और ये आपको नजर आ रहा है काफी लंबाई के रुख में है, ठीक है। ये जो सा था जिसको मैंने बताया था ये वाला स्ट्रेटिफाइड वाला, ये मैनी लेयर्स होगा, ठीक है, मैनी लेयर्स होगा ये। इसी तरह देखा जाए जो स्क्वैमस है ये फ्लैट सेल्स होते हैं, क्यूबॉइडल क्यूब की फॉर्म में होते हैं, इलोंगेटेड वाले इलोंगेटेड सेल्स रखते हैं, स्ट्रेटिफाइड स्पिंडल फॉर्म में होते हैं, और जो लास्ट वाला सिलिएटेड था जिसके पास सीलिया होता है ये इलोंगेटेड फॉर्म में होते हैं। तो आपको सेल्स की डिफरेंट शेप नजर आएगी, एक फ्लैट है, क्यूब है, इलोंगेटेड सेल्स है, स्पिंडल फॉर्म है और इलोंगेटेड फॉर्म है। मगर याद रखिए विद सीलिया होंगे, विद सीलिया होंगे।
तो इलोंगेटेड विद सीलिया ये आखिरी वाला है जिसका नाम है सिलिएटेड Epithelial tissues है। ये आपको नजर आते हैं ब्लड वेसल्स में, ये आपको गोल ब्लैडर में नजर आते हैं, ये आपको डाइजेस्टिव सिस्टम में नजर आते हैं, ये आपको स्किन में नजर आते हैं, और ये आपको ट्रेकिया जो कि कंटेन्स रखता है सीलिया जिसके पास मुझे ट्रेकिया के अंदर आपको नजर आते हैं, जिसका नाम सिलिएटेड एपिथेलियल सेल नजर आते हैं। इसी तरह मसल टिश्यूज में देखा जाए ये प्रेजेंट होते हैं इन ओवर बॉडी, ये हमारी बॉडी में मौजूद हैं मसल टिश्यूज। ये कंपोज होते हैं माइक्रोफिलामेंट। अब माइक्रोफिलामेंट आपको पता है एक एक्टीन है और एक मायोसिन है, थ्री टाइप्स के हैं। एक का नाम है मस्कुलर, एक का नाम है कार्डिक, एक का नाम है स्मूथ मसल टिश्यूज है, ठीक है। मस्कुलर कौन से होते हैं बेटा? ऐसे टिश्यूज जिसके पास मैनी न्यूक्लियस होते हैं। कार्डिक में एक न्यूक्लियस होता है, स्मूथ में वन न्यूक्लियस होता है, मस्कुलर सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है, कार्डिक ब्रांच फॉर्म में होता है, स्मूथ स्पिंडल फॉर्म में होता है। मस्कुलर कंट्रोल में है, ये वॉलंटरी कंट्रोल है। कार्डिक हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये इनवॉलंटरी कंट्रोल है। ये भी हमारे कंट्रोल में खुद ब खुद सुकड़ते फैलते रहते हैं स्मूथ मसल्स, ये भी इनवॉलंटरी कंट्रोल में। देख सकते हैं सिलेंड्रिकल, देख सकते हैं ब्रांच है, ये देख सकते हैं ये इनवॉलंटरी जो है स्पिंडल फॉर्म में आपको नजर आ रहा है। ये स्केल्टन में मौजूद है, ये कार्डिक हार्ट में होता है, और जो डाइजेस्टिव सिस्टम बेटा इसके अंदर कौन से होते हैं बेटा? ये स्मूथ टिश्यूज आपको नजर आते हैं। बेटा nervous tissue वो होते हैं जो प्रेजेंट होते हैं नर्वस सिस्टम में। एक का नाम है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, एक का नाम peripheral nervous system. Central nervous system, peripheral nervous system, इन दोनों में जो टिश्यूज हैं वो nervous tissues हैं। अब देखा जाए जो कि इसकी एग्जांपल है, जैसे कि आपको पता है एक है न्यूरॉन सेल्स जो कि कंडक्ट ऑफ नर्व इंपल्स करता है, और एक है न्यूरोजीलियल सेल या जीलियल सेल्स जो प्रोवाइड करता है सपोर्ट और प्रोटेक्शन टू न्यूरॉन्स, जो न्यूरॉन्स की प्रोटेक्शन भी देता है और सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। मेरा उसको नाम दिया जाता है, they are called neuroglial cells. ये न्यूरॉन बना हुआ जो कि आपने डिटेल में टॉपिक पढ़ा होगा, जो कि अपलोडेड भी है, ये सारे के सारे जो न्यूरॉन्स है बेसिकली nervous tissues को बनाते हैं। इसी तरह देखा जाए अगला टिश्यूज आता है conective tissues. बड़ा इसमें लूजली अरेंज होती है सेल्स, कहां पर? एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल, जो कि बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल में लूजली अरेंज होते हैं सेल्स जो कि conective tissues को बनाते हैं, और ये फॉर्म्ड होते हैं फाइब्रोब्लास्ट से। फाइब्रोब्लास्ट conective tissues को बनाता है। ये जो फाइबर्स हैं ये इलास्टिक फॉर्म में भी होते हैं और स्ट्रॉन्ग फॉर्म में भी होते हैं, जिसको हम कोलेजन, जो कि कोलेजन फाइबर्स कहलाते हैं, कोलेजन फाइबर्स, ये सारे के सारे conective tissues को बना रहे होते हैं। अब बेटा जो इलास्टिक में एग्जांपल आती है वो आती है बेटा जिसका नाम है लिगामेंट और ब्लड आते हैं, ब्लड, ठीक है। लिगामेंट किसके दरमियान होता है बेटा? बॉन्ड्स के और मसल्स के दरमियान आपको नजर आता है। तो बेटा इन दोनों को जोड़ने वाला कौन होता है जिसका नाम क्या they are called ligament है। यहाँ पे जो एग्जांपल आती है बेटा उसका नाम है टेंडन्स। अब जो टेंडन्स है ये बेटा किसके दरमियान होता है? बोन और बोन के दरमियान। तो बोन और बोन के दरमियान जो सा वो टेंडन्स है, ये बेटा किसमें आता है? स्ट्रॉन्ग फाइबर्स वाले में आता है। और ब्लड और लिगामेंट कहां पे आता है बेटा? इलास्टिक फाइबर्स conective tissues के अंदर आता है। तो बेटा ये connective tissue, muscular tissues, epithelial tissues, ये सारे के सारे बेटा किसकी टाइप बेटा? टिश्यूज की टाइप्स है जो कि मैंने आपको बताई है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।